Hi everyone, welcome to study spring. और ये CAPF के लिए एसे का सेशन है जिसमें आज हम लोग वाटर क्राइसिस को डिस्कस करने वाले हैं। बट बिफोर टू बिगिन, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियोस को जितना हो सके शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए है और आपके सपोर्ट की जरूरत है। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आते हैं हम लोग इंट्रोडक्शन में कि वाटर क्राइसिस है क्या, ठीक है। पहला जो आते हैं हम लोग वो जल संकट है क्या, ठीक है, जल संकट है क्या। अगर जल संकट के ऊपर हम लोग बात करेंगे तो पेयजल जो होता है अपना, जो केवल हम लोग पी सकते हैं, उस जल में जब कमी आती है तो उसी को हम लोग बोलते हैं कि ये water scarcity है, मीन्स की जल संकट है। तो पेयजल की अनुपलब्धता जो है उसी को हम लोग बोल सकते हैं कि ये वाटर क्राइसिस है। काफी सिंपल भाषा में, काफी सिंपल भाषा में इसको हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पर। अब ऐसा होता क्यों है कि पेयजल का ही, पेयजल की संकट ही क्यों है? क्योंकि पृथ्वी पे जो है ना, वो पृथ्वी जो हमारा है वो इकहत्तर प्रतिशत पूरी तरीके से जल से भरा हुआ है, पूरी तरीके से जल से भरा हुआ है। और इस इकहत्तर प्रतिशत में से केवल चार प्रतिशत पानी जो है वही पीने योग्य है। तो पृथ्वी का जो इकहत्तर प्रतिशत भाग है वो जल से भरा है, लेकिन केवल चार प्रतिशत भाग जो है उसी का पानी पीने योग्य है, मतलब उस इकहत्तर प्रतिशत का चार प्रतिशत, ठीक है। बाकी शेष जो पानी है, ठीक है, शेष जो पानी है वो खारा पानी है जिसमें सोडियम की मात्रा ज्यादा होती है, मीन्स वो खारा पानी है, उसमें नमक की मात्रा ज्यादा होती है, जिस कारण से हम लोग उसको पी नहीं सकते। अगर पिएंगे तो डिहाइड्रेशन होगा, बहुत तरीके की बीमारियां हो सकती है पेट से रिलेटेड, पेट में जलन होगा और बहुत ज्यादा मात्रा में पी लेने से हम लोग मर भी सकते हैं। अब आते हैं हम लोग कि प्राकृतिक संसाधन जो भी है, नेचुरल रिसोर्सेज जितने हैं, उसमें अगर हम लोग ऑक्सीजन के बाद देखें तो जल जो है, ठीक है, वो मनुष्य के जीवन का अहम भाग हो गया हुआ, क्योंकि पहले तो हम लोग श्वास लेंगे तभी जरूरत है किसी दूसरे चीज का, तो श्वास लेने के बाद अगर किसी चीज का सबसे ज्यादा जरूरत है तो वो पानी है, क्योंकि पानी के बिना जीवन संभव हो ही नहीं सकता है। और पूरे ब्रह्मांड में मीन्स पूरे अगर आप देखें तो जितने भी प्लेनेट है, जितने भी ग्रह हैं, जितने भी उपग्रह हैं, सारे को आप मिला ले, कहीं भी ये फीचर्स नहीं है, कहीं भी ये विशेषता नहीं है कि उस पे पानी अवेलेबल है। थोड़ा सा मंगल पे, मंगल पे यह अंदाजा लगाया जाता है कि मंगल पे पानी उपलब्ध है, लेकिन अभी इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है कि मंगल पे पानी है। तो केवल पृथ्वी ही ऐसा जो आप बता सकते हैं कि जगह है जहां पे पानी अवेलेबल है, तो ये पृथ्वी की खासियत है। इसलिए पृथ्वी को अंतरिक्ष से देखने पर यह नीला दिखाई पड़ता है पानी की उपलब्धता के कारण, और इसी कारण से हम लोग इसको बोलते हैं नीला ग्रह, ठीक है। तो पृथ्वी पहला ऐसा ग्रह है जिस पे पानी अवेलेबल है, ठीक है। तो ये इसके इंट्रोडक्शन वाले पार्ट को हम लोगों ने क्लियर किया। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग बडीज वाले पार्ट में।
बट एक्चुअली में अभी क्या हो रहा है इसके साथ, हो क्या रहा है, तो पिछले कुछ वर्षों में, ठीक है, पिछले कुछ वर्षों में भूमिगत जल जो है, जो आपका भूमिगत जल का मतलब क्या होगा, जिसको हम लोग जमीन के अंदर से निकाल रहे हैं, जो भूमि के अंदर अवेलेबल है वो सारे चीज को, क्योंकि जो हमारे पेयजल है, ठीक है, पेयजल है उसका बहुत ज्यादा भाग जो होता है वो भूमिगत जल ही है, क्योंकि हम लोग वर्षा के पानी को इतना ज्यादा उसको सुरक्षित नहीं कर पाते हैं कि उसको पी सके, और बाकी झरने की जो पानी है उसको भी हम लोग इतना ज्यादा नहीं पी पाते हैं। तो जो भी पीने योग्य पानी है वो हम लोग भूमिगत जल का ही यूज करते हैं उसके लिए। तो प्रीवियस कुछ टाइम में क्या हुआ कि भूमिगत जल का अत्यधिक उपयोग होने के कारण इसका स्तर बहुत नीचे चला गया। अभी गर्मी का समय है, आप देख सकते हैं कि गर्मी के समय में किसी किसी जिले में, किसी किसी राज्य में ऐसा कंडीशन हो जाता है कि वहां का जो लेयर होता है वो 28 फीट तक नीचे चला जाता है, ठीक है। ऐसा कंडीशन हो जाता है कि यहाँ पर जो है पानी को लेने के लिए आपको फिर से दोबारा वो चापाकल वगैरह को लगवाना पड़ता है। तो ये कंडीशन जो है पिछले कुछ समय से हुआ है, काफी डिफिकल्ट सिचुएशन पैदा कर रहा है ये सारे लोगों के लिए। तो पिछले कुछ समय से भूमिगत जल के स्तर में काफी गिरावट आई है। इसका रीजन क्या क्या हो सकता है? इसका रीजन, पहला रीजन अगर आप देखें तो औद्योगिकरण के कारण क्या हुआ कि नदियां दूषित होना स्टार्ट हो गई। जो लोग दिल्ली वगैरह में रहते हैं वहां पर अगर आप देखते होइएगा कि दिल्ली की जो नदियां वो काफी मीन्स अगर आप उसको बोले तो दिल्ली की नदियां बहुत ज्यादा दूषित है। रीजन इसके पीछे क्या है कि जो भी इंडस्ट्रीज है उसके जो वेस्टेज होते हैं उसको वो लोग उसी में डाल देते हैं। तो अपशिष्ट जो होता है उसको कंपनियां नदी में डालती हैं और नदी में डालने के बाद देखिएगा कि उसका या तो कलर चेंज हो जाता है या उसके अंदर फफूंदियां आती है या फिर बहुत ग्रीन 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 कलर के उसमें कुछ पेड़ निकल आते हैं। इसके बाद वो न तो पीने योग्य उसका पानी रहता है, नहीं किसी और यूज के लिए रहता है वो पानी। तो जो भी औद्योगिकरण के बाद बहुत सारी कंपनियां लगी, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो बहुत सारी कंपनियां आई, कोई शक नहीं है, लेकिन उसके वेस्टेज का प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं हो पाया, उसको एडजस्ट करने के लिए हमारे पास जगह नहीं है, जिसका कारण ये हुआ कि वो लोग जो वेस्टेज होते हैं उसको नदी में दहाते हैं और ये जो है वो नदी के नदी का जो फ्यूचर है, नदी का जो लाइफ है उसको वो लोग खत्म करते जा रहे हैं। दूसरा है कि अगर आप देखिएगा तो आपका जो इरिगेशन होता है, सिंचाई हो रहा है, उसमें अगर आप देख रहे हैं तो सरकार की तरफ से अभी क्या किया जा रहा है तो निःशुल्क में विद्युत दिया जा रहा है, ठीक है। जो विद्युत है उसको निःशुल्क प्रदान किया जा रहा है। इसके कारण हो क्या रहा है कि अगर जरूरत है किसी को 50 लीटर पानी की, ठीक है, तो वो 150 लीटर पानी जमीन के अंदर से निकाल रहा है, मीन्स भूमिगत जल, क्योंकि किसी अभी जैसे मानसून, अगर प्री मानसून आया तो कोई बात नहीं है, मानसून नहीं होंगे तो जो भी धान का जो रुपाई होता है उसमें लोग जमीन से ही पानी निकालेंगे। तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि विद्युत फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट विद्युत देने के कारण हर एक किसान भूमिगत जल का विदोहन कर रहे हैं। तो इसके ऊपर भी एक नीति का लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि फ्री विद्युत देना ये भूमिगत जल के ऊपर जो है वो एक आपदा बन के आ रहा है, ठीक है। तो कंडीशन ये सारे करने के बाद इस टाइप का हो गया हुआ है कि 250 जिले के जो उन्नीस सौ बावन प्रखंड है वो सारे जल संकट से जूझ रहे हैं, ठीक है। मैं जैसे कि बिहार में रहता हूँ, ठीक है, मैं बिहार में रहता हूँ, बिहार के कुछ ऐसे जिले हैं जहां पे पानी, ये बिहार के मुजफ्फरपुर जिले की मैं बात करूं तो मुजफ्फरपुर जिले में पिछले साल 32 फीट नीचे लेयर चला गया हुआ था और इस कारण से सारे लोगों को अपने पाइप को फिर से कटवा के दोबारा से उसको मतलब उनके कल को या फिर जो भी उनके चापाकल होते हैं उसको सेटल करना पड़ा। तो ऐसे ही जिले में, ऐसे ही जिले और ऐसे ही प्रखंड जो है बहुत सारे हैं, मीन्स उन्नीस सौ बावन ऐसे प्रखंड है जो एट प्रेजेंट में जल संकट से जूझ रहे हैं, ठीक है। बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन पैदा हो रहा है। अब इसके साथ अगर आप देखें तो कृषि में जागरूकता की कमी भी इसका एक बहुत बड़ा कारण बन रहा है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो आज हाइब्रिड टाइप के जो क्वालिटी होते हैं उसको अगर आप देखिएगा तो कुछ ऐसे क्वालिटी है धान के, कुछ ऐसे किस्म है धान के जिसको पानी की कम आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, पानी बहुत कम मात्रा में उसको चाहिए। और गन्ने की जो फसल है उसको भी पानी बहुत कम मात्रा में चाहिए, नए फसल की अगर हम बात करें तो, नए किस्म की बात करें तो। लेकिन जागरूकता कम है किसान के पास। अब वो क्या करते हैं कि वही परंपरागत बीज को अपनाते हैं। वो जो परंपरागत बीज को अपनाते हैं उसके साथ होता क्या है, तो होता यह है कि उसमें पानी की ज्यादा आवश्यकता है, ज्यादा आपूर्ति की आवश्यकता होती है। वो पूरी तरीके से पूरी तरीके से वो पानी का यूज करते हैं क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट उनको बिजली दिया गया हुआ है। तो उस कारण से भूमिगत जल का विदोहन होता है, ठीक है। अच्छे किस्म के फसल नहीं उगाने पे यहाँ पे गवर्नमेंट को भी थोड़ा सा वर्क करना चाहिए, उनको ज्यादा से ज्यादा अवेयर करना चाहिए सरकार को, ठीक है। सरकार को अच्छे किस्म के जो फसल है, अच्छे किस्म के जो बीज हैं उसको कम रेट पे अवेलेबल करवाना चाहिए, कम दाम पे अवेलेबल करवाना चाहिए। ये सारे काम सरकार के हैं, इसके ऊपर टैक्सेस कम लगाए जाने चाहिए, तभी इसका कोई सॉल्यूशन हो सकता है। तो इस सारे कारण जो है ये भूमिगत जल को बहुत बुरी तरीके से बर्बाद कर रहे हैं, ये रीजन है इसका। अब देखते हैं हम लोग और नेक्स्ट रीजन क्या है, क्योंकि शहर में ये समस्याएं ज्यादा हो रही है गांव के बनिस्बत। गांव कुछ ऐसे गांव हैं जो बहुत निचले इलाके में हैं और शहर जो है काफी ऊपर है, तो यहाँ लेयर जो है वो बहुत ज्यादा मात्रा में नीचे जाती है। तो इसमें भी रीजन क्या है कि गैर नियोजित शहरीकरण जो हुआ उसमें क्या हुआ था कि नियोजन कोई हुआ नहीं, वहां की जो आप नगर निगम बोले उसने ध्यान नहीं दिया या फिर गवर्नमेंट ने उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया, गवर्नमेंट की स्कीम वहां तक नहीं पहुंच पाई, जिसके कारण क्या हुआ कि पेयजल की आपूर्ति पाइपलाइन से होने के सिवाय जो है वो सबमर्सिबल सारे लोगों ने लगवाया। तो एक सबमर्सिबल जो होता है वो चार चार सौ फीट नीचे जाता है या तीन सौ फीट नीचे जाता है और वहां से वो पानी कलेक्ट करता है या पानी को सप्लाई करता है। इस सिचुएशन में क्या होता है कि अगर 300 फीट नीचे तक कोई चीज, कोई किसी पाइप से अगर हम पानी ले रहे हैं 300 फीट नीचे तक का, तो इस एरिया का जो पानी है, इस एरिया के पानी को ये खत्म कर रहा है केवल इस नाम पर कि ये शुद्ध है और ये हर एक घर में है। तो ये पूरे 300 फीट तक नीचे तक के जो लेयर है उसको ये खत्म कर रहा है। लेकिन अगर इसी को एक सबमर्सिबल लगा करके पाइपलाइन से इसका सप्लाई सारे जगह पर किया जाए तो केवल एक पार्टिकुलर जगह का पानी खत्म होगा, चारों तरफ का नहीं। इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए गवर्नमेंट को। तो ये सबमर्सिबल लगाना मीन्स गैर नियोजित अगर आप बोले शहरीकरण, तो ये भी इसके लिए जिम्मेवार है, रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, जिसके कारण जो है भूमिगत जल में काफी बुरी तरीके से गिरावट आना स्टार्ट हो गई है। गवर्नमेंट जो है युद्ध स्तर पर इसके ऊपर कार्य कर रही है, जो भी वार्ड लेवल पर इसके ऊपर काम किया जा रहा है। जैसे अगर आपको कुछ गवर्नमेंट के स्कीम्स बताया जाए तो राष्ट्रीय पेयजल योजना है, ठीक है, राष्ट्रीय पेयजल योजना ये जो है आपका, इसमें क्या हो रहा है कि सत्तर प्रतिशत स्वच्छ पानी प्रति व्यक्ति को अब अवेलेबल करवाना पड़ेगा। इसमें इसमें क्या है कि सत्तर प्रतिशत नहीं, इसको आप सत्तर लीटर, इसको आप सत्तर लीटर कर लीजिएगा, थोड़ा सा मिसटाइपिंग है। एक दिन में सत्तर लीटर पानी एक व्यक्ति को अवेलेबल करवाया जाएगा। ये पेयजल योजना, राष्ट्रीय पेयजल योजना का ये टारगेट है। दूसरा, स्वजल से पाइपलाइन द्वारा जल की आपूर्ति जो है, स्वजल मिशन जो है, योजना जो है, इसमें क्या किया गया कि पाइपलाइन से आपूर्ति करने को कहा गया सारे जगहों पर। तो ये एक तरीके से काफी अच्छा सिंबल है, अच्छा साइन है कि वाटर लेवल को ज्यादा डिक्रीज होने से बचाया जाए। और एट प्रेजेंट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक अटल बिहारी वाजपेयी के बर्थडे पे, उनके जन्मदिन पे ये अटल भूजल योजना का आरंभ किया है। तो अटल भूजल योजना का आरंभ जो हुआ है वो छह राज्यों के लिए स्पेशली अभी किया गया हुआ है, बाद में इसको और इसका दायरा बढ़ाया जाएगा। लेकिन इसका उद्देश्य क्या है कि जो भौगोलिक रूप से कठिन जगह है, मीन्स क्रिटिकल जो जगह है भौगोलिक रूप से, जिसका टोपोग्राफी काफी डिफिकल्ट है, जहाँ पे सबमर्सिबल करना भी कठिन है और पाइप लगाना भी कठिन है, तो वहां के लिए क्या होगा कि पाइपलाइन से जल भेजा जाएगा वहां पे। ये अटल भूजल योजना का कार्यक्रम है। और यहाँ पे क्या होगा कि जो भी राज्य वाटर क्राइसिस से जूझ रहे हैं उन सारे को पानी अवेलेबल करवाया जाए, तो गवर्नमेंट की स्कीम है। लेकिन इसके साथ अगर हम लोग कंक्लूजन के ऊपर जाएंगे, ये देखना पड़ेगा कि वर्षा का जो पानी है वो बहुत वेस्ट हो जाता है, ठीक है। तो वर्षा के पानी का अगर हम संरक्षण करेंगे और पानी के अनावश्यक खर्च को अगर हम रोक देंगे, जल का प्रदूषण जो है उसको अगर हम कम कर लेंगे और फिर वृक्ष की वृद्धि कर लेंगे तो कहीं ना कहीं से हम लोग वाटर क्राइसिस से बच सकते हैं। क्योंकि अगर हम लोग सोचे तो जल जो है एक तरीके से जीवन है, ठीक है, और इसके बिना जो हम लोगों का जीवन है वो संभव नहीं है। इस कारण से हम बोल सकते हैं कि जल ही जीवन है और इसके बिना जीवन संभव नहीं है। तो ये सारे जो भी वर्षा के पानी का संरक्षण है, क्योंकि वर्षा जब होती है, अभी मानसून का समय है, बारिश हो रही है, तो अभी हम लोग उसको संरक्षित नहीं कर पा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं जमा होता है और फिर वाष्पीकरण होकर के वो ऊपर चला जाता है और फिर वो बादल बन के फिर से नीचे आता है। ये समुद्र वाले एरिया में भी होता है, पर वर्षा का पानी जो है अगर उसको हम लोग वाटर हार्वेस्टिंग करेंगे तो वो हम लोग बचा सकते हैं उसको। अनावश्यक खर्च कहीं पे अगर किसी फैमिली में अगर एक दिन का सत्तर लीटर पानी का खर्च है तो वो कहीं ना कहीं से सत्रह सौ लीटर पानी को खर्च करते हैं, तो ये अनावश्यक खर्च के ऊपर भी रोक लगाना जरूरी है। जल प्रदूषण में मीन्स औद्योगिकरण के कारण जो भी इंडस्ट्रीज है अपने वेस्टेज को पानी के अंदर फेंकते हैं, अगर उससे बचा जाए तो भी हम लोग इस जो हमारा विभीषिका है इससे बच सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं वृक्ष की संख्या में वृद्धि कर लेंगे। वृक्ष की संख्या अगर हम लोग वृद्धि करते हैं तो एक तो हमारा हम लोगों का इन्वायरमेंट काफी अच्छा होगा, ठीक है, एक तो वायु प्रदूषण कम होगा और दूसरा जो है वायु प्रदूषण के साथ साथ जल प्रदूषण भी कम होगा, क्योंकि ज्यादा मात्रा में पानी होगी। वर्षा जब होगी तो जल का प्रदूषण कम होगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये सारे चीज को अपना करके हम लोग वाटर क्राइसिस से बच सकते हैं और जो अभी जूझ रहे हैं वो इससे निजात पा सकते हैं। ये था आज के टॉपिक के लिए, जिसमें आज हम लोग जल संकट से जूझता भारत जो जो एसे का टॉपिक है उसको कवर किए हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपको मेरे वीडियोज अच्छे लग रहे हैं तो सब्सक्राइब करने का चैनल पैसा नहीं लगता है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि अभी हमको आपके सपोर्ट की जरूरत है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.